सबसे बड़ी शरम की बात यह है कि नरेंद्र मोदी इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है वो किसी बहुत बड़ी पार्टी में फंक्शन में खाना खा रहे हैं और कहीं बैटके हसी मजाक और ठिटली में मसरूफ हैं वो इस वक्त वेटिकन सिटी पॉप से मिलने गए हैं और उसके बाद वो क्लाइमिटी चेंज की सम्मिट में हिस्सा ले रहे हैं उनको शरम आनी चाहिए पहले मुलके हाला थमालना मोदी जी पिर क्लाइमिट चेंज की बाते करना तुमारे हाथ में नहीं बारिश बंद करना और दूप बंद कर देना कि त्रीपूरा का जो वालेंच हो रहा है हमारी मजजिदें जलाई गई हमारे कई कुरान जला दिये गए हमारे लोगों को बेगर किया जा रहा है हमारी औरतों की असमत रेजी हो रही है हमें तकलीफ है और हमें बहुत तकलीफ है वो वक्तन फवक्तन निकलती रहेगी देखिए मैं आपको एक ब किराने के बाद ही चैन की सास लेंगे हम इसके लिए तैयार है तरिपुरा है कल कोई और स्टेट होगा और फिर कोई और स्टेट होगा हम डर नहीं रहें बड़ी अच्छी बात है कि हम को हम्मत मिल गई है ऐसे वाइलेंज होते रहेंगे तो गौधी की मौधी को पता चलता रहेगा कि मुठी भार जो माइनॉरिटी होती है उनकी क्या ताकत है पात करते हैं गौधी मीडिया की तो मीडिया से पहले हमने गौधी लगा रखा है तो यह बात तो महीं साफ हो जाती है कि जो लोग गौधी में बैठे में और जिनको पाला जा रहा है जिनको बॉट्ल में दूट डालके निपल लगा कर पिला जा रहा है तो उस से आप क्या उमीद करते हैं क्या उमीद करते हैं वो तो अभी बच्ची अभी तो पाला जा रहा है अभी तोचलना सिखाया जा को फैवर कर दिया अब यह माजरा क्या था मैं इसलिए बता दू कि हमारी काव में जाहिलों की कवी नहीं है हम हर चीज मुबाइल पर देखते हैं नियूज नहीं देखते हैं इसलिए नियूज बतानी पड़ती है जाहिलों को कि पाकिस्तान इंडिया का क्रिकेट मैच हुआ कीजिए मैच को उसमें पाकिस्तान जीत गई वो भी दफा कीजिए जीतने को मसला यह हुआ कि हमारे एक मुसल्मान हिंदुस्तानी क्रिकेटर को इस बात का इजाम दिया गया कि वो घतारे इसलिए टीम हार गई तो सबसे बड़ी मोधी गॉर्मेंट शेम शेम उसके बाद जब विराट कोली जो हमारे कैप्टन है उन्होंने इस बात के खिल खिल होता है इसे मजब से ना जोड़ा जाए तो इनको इंटरनेट पे नौ महीने की बच्ची की रैप की धंकिया मिलने लगी दूसरी मोधी गॉर्मेंट शेम शेम अमीचा को तो डूब के मरना चीए मग मुझे लगता है उसे डूबने की जगा नहीं मिल रही और तीसरा मोधी अमीचा जितनी हम शेम शेम कर लें खेर जब तक गॉर्मेंट नहीं गिरेगी शेम शेम होगी और गिरने के बाद जो हो इनके साथ जोगा वो तो पूरी हिंदुस्तान देखेगा इंशालला लेकिन स भूकान नहीं बंद कर सकते एक दिन के लिए नौकरी की सेलरी नहीं कटवा सकते हम ओरते ये खरीब हैं हम सब जो खड़े हम खरीब हैं हमें कितनी बेवाए हैं यहां पर जो अपना घर चलाती हैं मगर हम यह सड़कों पर खड़े इसलिए हश्र के मैदान में अल्ला हमें के खिलाफ हो रहा है और जो मुसल्मान मर्द और आउरत अपने घरों में बैटे हैं और वो सड़कों पर आवाज नहीं उठा रहे हैं मैं कहती हूं कि नेक्स बारी उन्हीं लोगों की है शरमानी चाहिए इसलाम 24 घंटे टोपी पहनने का नाम नहीं है इसलाम माते पे काला का निशान बनाने का नाम नहीं है इसलाम जो है वो इंसानियत का मधर है वो सिखाता है कि हम इंसान एक जिसम की तरह है एक हिस्चे को तक्रीफ पहुछती है तो पूरा जिसम में मतासिर होता है अगर ये जजबा मेरे मुसल्मानों में नहीं तो अपना नाम बदलिये मुसल्मानों की लिस्ट से अपना नाम कटवाईए मेरी वो आर्टें जो बाजारों में बुर्के पहन कर दुकानों पे शापिंग करती हैं लेकिन वो प्रोटेस में हिस्सा नहीं लेती ही जब इस मुल्क में इसमत रेजी होती है जब इस मुल तुम लोगों को तबसे बड़ा तो गंदगी जो है इस मुल्क में वह याई है कि पॉलिटीशन होने का धबा लग जा अब दूसरा पेगाम ओन क्रिश्टन्स माइनॉरेडी के नाम जिनकी नंस का रैप किया जाता है प्रोटेस में नहीं निकलते फिर उसके बाद डलित जो लोग सो रहे हैं अब नेक्स्ट उन्हीं को कफन पहनने की तैयारी करनी है लेकिए आज वोमेंज की दो विंग वोमेंडिया मुवमेंट और नैशनल वोमेंट फ्रंट ने एक जॉइंट प्रोटेस निकाला है इन दा फेवर आफ त्रिपुरा वाइलेंस ये जो जाज करने के लिए मुस्लिम चौक पर खड़े हुए हैं